नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग। आज हम इस वीडियो में GEOMETRY चैप्टर से कंसेप्ट समझेंगे। दो या तीन कंसेप्ट है और उनके बेसिस पे क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे। सबसे पहला कंसेप्ट है या थ्योरम है Stewart theorem, S T E W A R T, ठीक है, थ्योरम। स्टुअर्ट थ्योरम का यूज कहाँ होता है? सीधी सी बात है, हम स्टुअर्ट थ्योरम तो पढ़ेंगे, लेकिन ये कहाँ पे यूज होगी हमारे इस GEOMETRY चैप्टर में। ये थ्योरम यूज होती है ट्रायंगल के किसी भी सीवियन लाइन, सीवियन लाइन की लेंथ निकालने के लिए। अब बात आती है सीवियन लाइन क्या होती है। जो ये सीवियन लाइन मैंने बोली जिसके, जिसका, जिसकी लेंथ निकालने के लिए स्टुअर्ट थ्योरम का यूज होगा, तो ये लाइन क्या होती है, सीवियन लाइन क्या होती है। वैसे मैंने आपको बताया ये एक ट्रायंगल है। इस triangle, triangle A B C, इसमें ए बिंदु से आप कहीं पे भी बी सी पे किसी भी पॉइंट पे ऐसे कोई भी लाइन डालोगे, ठीक है, तो ये जो लाइंस हैं ये हमारी सीवियन लाइन है और इनकी लेंथ निकालने के लिए स्टुअर्ट थ्योरम का यूज किया जाता है। अब आप ये बताओ, अब हम देखते हैं स्टुअर्ट थ्योरम क्या होती है कि इस लेंथ को निकालने के लिए जो यूज की जाएगी। ये हमारा एक ट्रायंगल भैया, ठीक है, ये हमारी एक, अ, cevian line D at D point, ये ए, ये सी, ये ए, ये बी, ओके, ठीक है जी। ये हमारी साइड ए, ये हमारी साइड बी, ये पूरी हमारी साइड सी हो गई। अच्छा, ये इसकी, अ, आप कह सकते हो एक्स हाइट, ये बी डी हमारी एम है, ये एन है, ठीक है जी, और ये हो गई हमारी एक्स। अच्छा, अब जो ये सी डी है ये हमारी एक्स है, ये हमने अज्यूम कर लिया, लेट कर लिया है। तो स्टुअर्ट थ्योरम का फॉर्मूला क्या है, क्या बोलती है, हमें इसका कोई, अ, प्रूफ नहीं करना है कि ये प्रूफ कैसे होगी, क्या उसका प्रोसेस होगा, वो सब नहीं देखना, आप सीधा फॉर्मूला याद कर लो। ए जो ये है इसकी आप मल्टीप्लाई करो इसमें एन में, ठीक है, बी की मल्टीप्लाई करो एम में, ओके, ए स्क्वायर, अ, इंटू में एन प्लस में बी स्क्वायर, इन ये बी जो साइड है ना ये वाली, बी स्क्वायर इंटू में M is equal to X square, और एक्स की मल्टीप्लाई होगी इस सी में, जो ये सी लेंथ है, सी प्लस में एम एन सी, ठीक है। ये है हमारी स्टुअर्ट थ्योरम, इसको आप याद कर लो। इसके बेसिस पे ही हम किसी भी ट्रायंगल में सीवियन की जो लेंथ होगी वो निकालेंगे। परपेंडिकुलर नहीं है सीवियन, सीवियन एक लाइन है ऑन बीसी कहीं पे भी, वो कोई परपेंडिकुलर नहीं है, 90 डिग्री का कोण नहीं बना रही है भाई, ठीक है। तो ये चीज़ निकालने के लिए, इसकी लेंथ निकालने के लिए हम स्टुअर्ट थ्योरम का यूज करेंगे। उसके बाद भाई एक special case in isosceles triangle, ये एक कंसेप्ट और है, छोटे-छोटे कंसेप्ट है, ये मैं आपको अभी बता देता हूँ, फिर हम सीधा डायरेक्ट हर एक कंसेप्ट के ऊपर क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेंगे। Special case, uh, in isosceles triangle, this is triangle, ओके, ये हमारी एक लाइन डी परपेंडिकुलर नहीं है भाई, कभी आप सोचो परपेंडिकुलर है। ए बी, ये, ये, ये दो लाइन बराबर हैं, ये ए है तो ये भी ए होगी, पैरेलल है, ये एम होगी, ये एम हो, एन होगी जो लेंथ है, ठीक है जी, और ये होगी हमारी सी, ठीक है। अब जो सी है वो क्या है, सी की वैल्यू है एम प्लस में एन, भाई एम और एन, ठीक है। अब भैया बी और सी है हमारी, बी सी और सी ए, ये क्या है भैया, बराबर हैं, बी, बी सी और ए सी पैरेलल हैं। This is isosceles triangle. भाई आइसोसेल्स ट्रायंगल में क्या दो भुजा बराबर है ना, और क्या बोलते हैं दो साइड बराबर होगी, और दूसरा क्या जो ये सी है, सी किसके बराबर होगी, एम प्लस में एन, और जो ये सी डी है इसकी हम हाइट है वो अज्यूम कर सकते हैं एक्स। तो यहाँ पे जो special case in isosceles triangle में ये आइसोसेल्स ट्रायंगल है, उसमें हम अगर एक्स की वैल्यू निकालेंगे तो कैसे निकालेंगे, जो ये सी वन लाइन होगी इसकी जो वैल्यू निकलेगी, लेंथ निकलेगी, वो क्या निकलेगी, x square is equal to A square, where is A, ये ए, ए स्क्वेयर माइनस में एम और एन, ये है फॉर्मूला। अब ये कहाँ से आया, ये आया स्टुअर्ट थ्योरम से ही, बस इतना आपने याद करना है, यही कंसेप्ट था। उसके बाद एक और कंसेप्ट है भैया, इंटीरियर एंगल बाइसेक्टर थ्योरम। ये भी काफ़ी बढ़िया थ्योरम है, इसके बेसिस पे भी क्वेश्चन अच्छे आते हैं। ये हमारा एक ट्रायंगल है, ठीक है भाई, ए बी और सी, और यहाँ से हमने ये एक लंब तो नहीं है, ये थीटा, ये थीटा, सी वी एन कह सकते हो, ठीक है। ये क्या है, ये जो लाइन हमने डाली है डी पॉइंट, ये एंगल बाइसेक्टर है, internal angle bisector on A. ये एक एंगल बाइसेक्टर है, जो ए डी है ये हमारा एंगल बाइसेक्टर है ऑन वर्टेक्स ए से। ये एंगल बाइसेक्टर अपोजिट बी सी के, अपोजिट बी सी को दो टुकड़ों में बांट रहा है, बी डी से और डी सी, और इन दोनों का जो रेशियो होगा, इन दोनों का रेशियो वही होगा जिस रेशियो में एंगल बनाने वाली साइड होंगी। एंगल बनाने वाली साइड कौन सी है, ये साइड और ये साइड, समझ रहे हो क्या कह रहा है। ये एक ट्रायंगल है, इस ट्रायंगल से ऑन वर्टेक्स ए से हमने एक एंगल बाइसेक्टर निकाला, और ये एंगल बाइसेक्टर क्या है, बीसी को दो बराबर, बीसी को दो टुकड़ों में कर रहा है, दो टुकड़ों में बांट रहा है। अच्छा, बीडी से डीसी, और इनका जो रेशो, इनका जो रेशो है वो वही रेशो होगा जो रेशो ये एंगल बनाने वाली साइड है ना, इनका साइड्स का रेशो होगा। अब सीधी बात है, वो फॉर्मूला क्या है, जो ये रेशो है साइड होगा, ये मान लो ये निकालनी है तो ये कौन सी साइड की बात कर रहा है, A D is a angle bisector on angle B A C, B A C, B C. अच्छा, और एंगल बनाने वाली साइड का रेशो क्या होगा, एंगल बनाने वाली साइड कौन सी है, ए बी और अपॉन में ए सी, इन दोनों का रेशियो किसके बराबर होगा भैया, बी डी अपॉन में डी सी। बस यही था इंटरनल एंगल बाइसेक्टर थ्योरम। इसको आप याद कर लो, हमें ये लेंथ निकालनी होगी तो ये हमें याद होना चाहिए, इनका जो रेशियो होगा वही रेशियो इनके रेशियो के बराबर होगा। ठीक है भाई, अब हम करते हैं क्वेश्चन प्रैक्टिस। सबसे पहले मैं आपको स्टुअर्ट थ्योरम के ऊपर एक एग्जांपल देता हूँ, फिर हम क्वेश्चन करेंगे जो पेपर में आया हुआ है। ठीक है, ये एक हमारा ट्रायंगल है और ये ए, ये बी और ये सी। ठीक है, ये एक सी वन लाइन है ऑन डी, इसकी लेंथ है एक्स, ये निकालनी, ये साइड पाँच है, ये आठ है, ये सात है, ये दो है, ये पूरी कितनी हो गई भैया नौ। अब ए डी की वैल्यू निकालनी है, तो ए डी की वैल्यू निकालनी है, मैंने आपको ए डी को हमने मान लिया एक्स, और स्टुअर्ट थ्योरम मैंने आपको बताई थी क्या थी भैया ये, जब एक्स निकालना हो, अच्छा एक्स निकालना हो तो ये स्टुअर्ट थ्योरम है। तो अब क्या करेंगे, ए स्क्वायर, भाई ए हमारी ये हो गई, ये हमारी हो गई बी, ये हो गई हमारी सी। तो ए स्क्वायर बोले तो भाई पाँच का स्क्वायर, पाँच का स्क्वायर हो जाएगा इस थ्योरम के हिसाब से, इस थ्योरम के हिसाब से लिख रहा हूँ, कभी आप सोचो ये कहाँ से आ गया पाँच का स्क्वायर। पाँच का स्क्वायर पच्चीस गुणा में एन कितना है, एन भैया हमारा था ये, ठीक है दो, प्लस में बी आठ का स्क्वायर चौंसठ गुणा में ये सात is equal to x square into में सी क्या है हमारा नौ, प्लस में एम क्या है सात, एन क्या है दो, और इनटू में सी कितना हो गया नौ। अब इसको हमने सोल्व करना है बस, और कुछ नहीं करना भाई। पच्चीस दूनी पचास प्लस में सात चौका अट्ठाईस, दो और सात छः बयालीस और दो चवालीस is equal to x square into में नाइन प्लस में सात दूनी चौदह, चौदह निम्मे चौदह की नौ से मल्टीप्लाई और करनी है, चौदह निम्मे एक हो जाएगा नौ चौक छत्तीस, तीन नौ और तीन बारह, एक सौ छब्बीस। अच्छा इनका प्लस करो भाई आठ, चार और पाँच नौ और चार is equal to x square और नाइन प्लस में वन ट्वेंटी सिक्स, ये उधर जाएगा माइनस हो जाएगा तो इसको माइनस कर दो, आ जाएगा दो, प्लस का तो उधर जाएगा माइनस हो जाएगा, ये दो, नौ में से दो जाएगा सात, तीन में से एक जाएगा दो, चार में से एक जाएगा तो तीन, three seven two is equal to x नौ। अब इसको आप काट सकते हो भैया, हाँ काट देंगे, तीन से काटो, तीन तीन नौ, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, तीन चौक बारह, तीन से फिर काटो, तीन से फिर तो नहीं कटेगा भाई, तो ये आ गया one twenty four is equal to x square three, मतलब ठीक है। अब ये इधर जाएगा तो वन ट्वेंटी फोर अपॉन में थ्री, ये एक्स है स्क्वायर है तो ये रूट लग जाएगा, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई भैया, ये वैल्यू आ गई, हमें यही वैल्यू चाहिए थी। ये प्रोसेस है इस तरह से जो ये सी वी एन की जो लेंथ है उसको निकालने का स्टुअर्ट थ्योरम से। ये आप थ्योरम ध्यान रखना और यही कंसेप्ट है। अब हम करते हैं जो प्रीवियस ईयर एग्जाम में क्वेश्चन आए हुए हैं उनको। अब भाई ये क्वेश्चन है, in the given figure find the length of A C. A C नहीं, ए सी ओके, इसकी लेंथ निकालनी है। तो स्टुअर्ट थ्योरम से हम इसकी लेंथ निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ये एक लाइन जो सी डी है ये एक सीवियन लाइन है, ठीक है, कोई ट्रायंगल नहीं है, यहाँ कोई एंगल नहीं दे रखा हमें, डायरेक्ट बोल देगा इसकी लेंथ निकालो। अब कोई एंगल नहीं है तो क्या करें, और हमें पता भी नहीं है 90 डिग्री तो है नहीं, तो ये एक सीवियन लाइन है, तो हम इस पर स्टुअर्ट थ्योरम लगाएंगे सीधी। और स्टुअर्ट थ्योरम क्या है भैया, मैं नाम तो सही ले रहा हूँ ना इस थ्योरम का, कभी मैं नाम ही गलत ले रहा हूँ। स्टुअर्ट थ्योरम के हिसाब से ये हमारी होगी भैया ए, ठीक है, या आप इसको बी मान सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो ए की वैल्यू है छः, बी की वैल्यू है बी और सी की वैल्यू है नौ और तीन बारह, ठीक है। अब हमें फॉर्मूला और एम की वैल्यू है भाई कितनी, नौ, और एन की वैल्यू है भाई तीन, ऐसे ही है ना, गलत तो नहीं कर दिया है हमने। हाँ नौ M A square, A square बोले तो छः का स्क्वायर कितना हो जाएगा, तो छः का स्क्वायर हो जाएगा भैया छत्तीस गुणा में एन कितना है भाई, ये इसकी और ये इसकी, तो भैया यहाँ पे थोड़ी सी गड़बड़ हो गई है, जो एम है ना आ, उसकी मल्टीप्लाई होगी इसकी, मतलब कहने की बात क्या है, जो हमने स्टुअर्ट थ्योरम पढ़ी है उसमें आप कंफ्यूज मत हो जाना, ये वाली साइड की मल्टीप्लाई इसमें होगी, ये वाली साइड की मल्टीप्लाई इसमें होगी। तो यहाँ पे आ जाएगा छः प्लस में <clears throat> बी स्क्वायर और इंटू में three is equal to x square, मतलब पाँच का स्क्वायर हो जाएगा पच्चीस, और इंटू में सी कितना है बारह, प्लस में एम और एन और सी, नौ गुणा में तीन गुणा में बारह। अब इसको हमने सोल्व करना है, आ, कहीं तो गड़बड़ की है रे, यहाँ पे छः नहीं आएगा, छः और नौ आएगा यहाँ पे, क्योंकि छः का स्क्वायर कर दिया था और फिर नौ मल्टीप्लाई में। अब छत्तीस की नौ से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएगा, नौ छः चौवन पाँच और सत्ताईस और पाँच कितना हो जाएगा भाई, सत्ताईस और पाँच हो जाएगा बत्तीस, प्लस में ये B square three is equal to पच्चीस की अगर आप बारह में मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा भाई, तीन सौ, प्लस में नौ तीन एम सत्ताईस, सत्ताईस की बारह में मल्टीप्लाई करो कितना आएगा भाई, तीन सौ चौबीस आएगा। ये तीन सौ चौबीस इसको उधर लेके जाएंगे तो ये माइनस का हो जाएगा ये वाला, तो तीन सौ चौबीस में से तीन सौ चौबीस जाएंगे कट जाएगा, बचा क्या three B square is equal to तीन सौ, तीन से काट दो, बी स्क्वायर बचा भैया कितना सौ, बी की वैल्यू आ गई रूट हंड्रेड क्या होता है दस, बी की वैल्यू आ गई कितनी भैया दस। हमारा यहाँ पे ए ऑप्शन ठीक हो जाएगा। समझ गए होगे भाई स्टुअर्ट थ्योरम को, सीधी सी बात है, इसकी, इसका स्क्वायर उसमें मल्टीप्लाई ये, इसका स्क्वायर उसमें मल्टीप्लाई ये, और उसके बाद क्या है बराबर में एक्स स्क्वायर इसमें मल्टीप्लाई ये वाली सी पूरी लेंथ, उसके बाद प्लस में एम और एन इंटू में सी, बस। उसके बाद है भाई ये क्वेश्चन, गिवन फिगर है उसमें ए बी और ए सी बराबर हैं, ए बी और ए सी, अच्छा आठ सेंटीमीटर, अच्छा बी सी हमारी है पूरी ग्यारह सेंटीमीटर, तो ये सात है तो ये कितनी बच गई भैया चार। बी डी, बी डी सात है, ए डी की वैल्यू निकालनी है, ये इसको हम मान लेते हैं एक्स। तो अभी मैंने आपको एक स्पेशल केस बताया था, ये आइसोसेल्स ट्रायंगल बन गया ना जिसकी दो भुजा बराबर हैं। अच्छा तो उसमें मैंने आपको बताया था सी वी एन की लेंथ निकालने के लिए ये फॉर्मूला है x square is equal to A square minus में एम एन। तो ए स्क्वायर क्या होगा, मतलब ये होंगे, ये ए हो गया, ये ए हो गया, तो इस एक्स की एक्स स्क्वायर के निकालने की फॉर्मूला क्या है, ए स्क्वायर मतलब आठ का स्क्वायर चौंसठ, और फिर क्या था फॉर्मूले में माइनस, माइनस में एम एन, एम ये है ये एन है, सात गुणा में चौदह, सात चौके अट्ठाईस, तो एक्स स्क्वायर चौदह में से आठ जाएगा कितना बचेगा भाई छः, पाँच में से दो जाएगा तीन, एक्स की वैल्यू आ गई कितनी भैया रूट थर्टी सिक्स कितना होता है सिक्स। ए ऑप्शन हमारा यहाँ पे ठीक हो जाएगा। अगर आपको थ्योरम याद होगी, स्पेशल केस याद होंगे, कंसेप्ट याद होंगे, तो आप आराम से इसको ऐसे मुश्किल से बीस सेकंड में निकाल लेते। ये कैलकुलेशन भी नहीं करते, डायरेक्ट आपको पता था आठ स्क्वायर चौंसठ, सात दूनी चौदह, बस माइनस करते रूट बता देते। उसके बाद है भाई ये क्वेश्चन इन आइसोसेल्स ट्रायंगल है, सीधी सी बात है आइसोसेल्स ट्रायंगल है तो दो भुजा बराबर होंगी। A B okay, A B, A और बी एंड ए सी, ये सत्रह है, ये भी सत्रह है। D is any point on B C, okay ये डी पॉइंट है सच that A D पंद्रह है, ओके सी डी हमें सी और डी ये चार दे रखी है, तो लेंथ इसकी बी डी की लेंथ निकालनी है, हमें एम निकालना है। तो भैया जो स्पेशल केस है आइसो, ये आइसोसेल्स ट्रायंगल वाला जो स्पेशल केस है जो मैंने फॉर्मूला आपको बताया x square is equal to A square minus में एम एन, तो एक्स स्क्वायर की वैल्यू गिवन है पंद्रह का square is equal to A square क्या है सत्रह का स्क्वायर is equal minus में एम क्या है, एम ये है ये एन है, तो एम इंटू में एन, हमें एम की वैल्यू निकालनी है। पंद्रह का स्क्वायर क्या होता है भाई दो सौ पच्चीस माइनस में सत्रह का स्क्वायर क्या होता है भाई टू एटी नाइन, ठीक है ये बराबर में है, माइनस में एम फोर, ये प्लस का है ये उधर जाएगा माइनस का हो जाएगा, टू एटी नाइन में से दो सौ पच्चीस घटा देंगे और ये एम फोर, तो कितना आएगा नौ में से पाँच जाएगा चार, आठ में से कितना जाएगा ये दो सौ पच्चीस था ना, दो जाएगा छः, दो में से चौंसठ बच गया, चार से काट दो, चार से काट दो भाई, ये चार एकम चार और भैया चार छः के चौबीस है ना, तो छः आ जाएगा यहाँ पे। एम की वैल्यू कितनी आ गई भैया, मतलब बी डी की वैल्यू कितनी आ गई सिक्स, सिक्सटीन।
बी ऑप्शन हमारा यहाँ पे ठीक हो जाएगा। समझ में तो आया होगा ना। उसके बाद है भाई ये क्वेश्चन, एक ट्रायंगल है, ट्रायंगल हमारा है ए बी और सी, ये डी पॉइंट है यहाँ पे, इसने बोला है is the internal bisector of, इससे इंटरनल बाइसेक्टर निकला ये ए से, meeting on B C at D point, और तो ये बराबर टुकड़ों में बांटेगा भैया, बराबर इस एंगल को ये थीटा होगा तो ये भी थीटा होगा। चलो ये बात आगे देखते हैं। If B D हमें बोल रखा है 3.6 सेंटीमीटर है, B C where is B C, ये बी सी हमें है 8 centimetre. The ratio of A B और ए सी का रेशियो निकालना है, ए बी और ए सी का, ए सी का है ना। तो इस पे हम कौन सी थ्योरम लगाएंगे, इंटरनल एंगल बाइसेक्टर थ्योरम, ये वाली। इसमें क्या था, A B ratio A C ये बराबर था किसके, B D ratio D C के, ठीक है। अब एक बात बताओ भाई, आ, कैसे करें, इन दोनों का जो रेशियो होगा वो इसके बराबर होगा। बी डी हमें कितना गिवन है, बी डी तो हमें यार बोल ही नहीं रखा, बी डी कहाँ गिवन है, sorry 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 sorry, हाँ बी डी हमें 3.6 गिवन है, ना कि ए डी, ये बी डी है भाई। और बी सी हमें पता है ये पूरी 8 है, तो 8 में से 3.6 जाए कितना बचेगा, डी सी की वैल्यू आ गई 4.4। और बी डी, ए बी और ए सी का रेशियो किसके बराबर होता है, B D, O upon B D और डी सी के। तो भैया ए बी रेशो अपॉन में ए सी कितना आ गया, ये सीधा ही रेशो आ गया छत्तीस, थ्री पॉइंट सिक्स अपॉन में फोर पॉइंट फोर, पॉइंट से पॉइंट कट गया, बाकी इसको काट लो, 9 से काट लो, नहीं 9 से नहीं 2 से काट लो, अ, दो एकम दो, दो आठ सोलह, बाईस, ठीक है, और कट रहा है क्या, 2 से और काट लो, दो नहीं अठारह, दो एकम दो, नौ रेशो ग्यारह, ये आएगा ए बी और ए सी का रेशो। ये भैया थ्योरम है इंटरनल एंगल बाइसेक्टर थ्योरम। मैंने आपको बताया ये दो साइड का जो रेशो होगा वो इन दो साइड के रेशो के बराबर होगा, बस और कुछ नहीं थी कहानी। तो यहाँ पे आ गया कितना, नौ रेशो ग्यारह, डी ऑप्शन हमारा यहाँ पे ठीक हो जाएगा। उसके बाद है भाई ये क्वेश्चन है in triangle A B C, एक ट्रायंगल है भैया A B, A B C, angle B से the bisector of angle B meet at side A C पे मिलता है, यहाँ से बाइसेक्टर निकलता है एट बी, बी से, तो ये डी पॉइंट है। ए बी की वैल्यू हमें गिवन है 16, बी सी की वैल्यू 9.6, then ए सी की जो वैल्यू है वो है 22.4, then the length of A D की लेंथ बतानी है, ये लेंथ बतानी है। तो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, बाकी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
मैंने आपको इंटरनल एंगल बाइसेक्टर थ्योरम जो अभी बताई, इंटरनल एंगल बाइसेक्टर थ्योरम, ये आपको याद है तो आप सीधा इसको आराम से कर लोगे। ये वाली साइड का रेशो इन दोनों के बराबर होता है, तो A B ratio B C क्या है भैया, ये है सोलह अपॉन में नाइन पॉइंट सिक्स, ठीक है, है कि नहीं भैया। इसको आप काटोगे तो ये ऊपर चला जाएगा कितना, ये जीरो चला जाएगा पॉइंट का नाम का, बाकी आप इसको काट दो, दो से काट दो भैया, दो से काटो या पाँच से काट दो, पाँच से कटेगा नहीं, पाँच से सीधा तो नहीं कटेगा, पाँच से कट जाएगा, नहीं कटेगा, पाँच से कट जाएगा, नहीं कटेगा, <laughs> दो से काट लो, दो नहीं में दो आठ सोलह और दो चौके आठ, दो चौके आठ, दो आठ सोलह, फिर दो से चालीस, फिर दो से ये, फिर दो से बीस, फिर दो से ये, दो से और दो से दो से दो तीन छः, पाँच तीन आ गया देखो। अरे यार कोई नहीं, जो ए बी और ए, जो बी सी है इनका रेशो आ गया पाँच तीन, तो ये जो ए डी है और क्या नाम है डी सी है, इनका रेशो भी पाँच रेशो तीन होगा, लेकिन पाँच प्लस में तीन इनका टोटल कितना हो गया भैया आठ, आठ की वैल्यू हमें दे रखी है बाईस पॉइंट चार, दे रखी है कि नहीं दे रखी भाई, बिल्कुल दे रखी है। अब बाईस पॉइंट चार ये कितना हो गया, टू पॉइंट एट की मल्टीप्लाई करो कितना आएगा भैया, अट्ठाईस में आठ की मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा, दो सौ चौबीस आएगा। तो पॉइंट आठ से मल्टीप्लाई, टू पॉइंट एट से मल्टीप्लाई होगी, सीधी सी बात है। तो हमें निकालना क्या था, इसने बोला था ए डी निकालना है, ये वाली लेंथ, तो ये वाली लेंथ निकालनी है मतलब ये पाँच है ये तीन है, तो ये निकाल दो भाई, गुना में कर दो टू पॉइंट एट, अट्ठाईस की पाँच से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा, पाँच आठ चालीस चार और पाँच दूनी दस और चार चौदह, फोर्टीन इसका आंसर बनेगा हमारा, बी ऑप्शन हमारा यहाँ पे ठीक हो जाएगा। ठीक है, ये अगर साइड निकालने ना बोल देता डीसी तो आप डीसी में मल्टीप्लाई कर देते, वो निकल जाती, कोई दिक्कत वाली बात नहीं थी। उसके बाद है ये question, in triangle A B C the bisector of angle A, ये भैया हमारा ए है, ये बी है, ये सी है, बाइसेक्टर बोले तो सीधा यहाँ से ये वाला ए रख लिया करो, ठीक है। Meet at B C at D point, जो ए बी की लेंथ है वो है नाइन पॉइंट सिक्स, ए सी हमें दी गिवन है भैया ग्यारह पॉइंट दो और जो बी डी है वो है चार पॉइंट आठ है। The perimeter है, the perimeter in centimetre of triangle of A B C, perimeter बताना है। पहले तो आप ये बात ध्यान रखो कि ट्रायंगल का पेरीमीटर निकालना है मतलब तीनों भुजाएँ निकालनी पड़ेंगी और उनका योग करना है बस, दो भुजा गिवन है तीसरी पूरी निकालनी पड़ेगी, तो इसमें आराम से निकल जाएगा। इनका जो रेशो है A B ratio A C क्या है, नौ रेशो ग्यारह पॉइंट दो है कि नहीं है भैया, इसको पॉइंट से पॉइंट काट दो, बाकी इसको आप काट दो, दो से दो से काट सकते हो, बाकी तीन से भी काट सकते हो, ठीक है। और दो से काटोगे दो चौके आठ, दो आठ सोलह, दो पाँच दस, दो छः बारह, दो से और काट दो, दो और चार, दो दूनी चार, दो आठ सोलह, दो एकम दो, दो दूनी चार, दो एकम दो, दो चौके आठ, दो छः बारह, दो सात चौदह, छः रेशो सात आ गया। तो इनका जो रेशो आया है वो भी इनका इनका रेशो होगा, मतलब B D ratio D C के बराबर होगा। तो C B D ratio D C six ratio seven, total कितना हो गया भैया, ये हो गया तेरह। अब हमें एक बात पता है बी डी की वैल्यू कितनी है भैया, बी डी की वैल्यू इसने बोल रखी है फोर पॉइंट एट, तो ये फोर पॉइंट एट है तो ये कितने गुना है, आठ छिक अड़तालीस पॉइंट एट है भैया, आठ छिक अड़तालीस तो होता है। अब इसकी वैल्यू हमें गिवन है, ये कितनी गुना होगी छः से पॉइंट एट, ये सात अगर देखें तो ये कितना सात आठ छप्पन पॉइंट सिक्स, ठीक है। टोटल कितनी हो जाएगी भैया वैल्यू, पॉइंट एट से मल्टीप्लाई होगी, आठ तीन चौबीस, दो आठ एक आठ, आठ और दो दस, दस पॉइंट चार, मतलब बी सी की जो लेंथ आ गई वो आ गई दस पॉइंट चार। पेरीमीटर बोला है तो इसका प्लस इसका प्लस इसका प्लस आंसर आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे कर देता हूँ मैं, दस पॉइंट चार प्लस में ग्यारह पॉइंट दो प्लस में नौ पॉइंट छः। अब आप कर दोगे भैया ये दस और दस बीस, बीस है ना, और भैया ये तीस, तीस इकतीस पॉइंट दो, ये आ गया भाई हमारा पेरीमीटर, ठीक है, इकतीस पॉइंट दो, सी ऑप्शन हमारा यहाँ पे ठीक हो जाएगा। उसके बाद है भाई ये question, in triangle A B C A D is bisector on angle A, तो ए ये होगा, ये बी और सी होगा, ये यहाँ से angle bisector at D, length A B हमें पाँच है, ए सी हमें सात पॉइंट पाँच है, बी सी पूरी हमें दे रखी है दस, then the what is the distance between D from the mid point of B C. तो मिड पॉइंट इसको कैसे निकाल लेंगे, सबसे पहले हमारा जो एंगल बाइसेक्टर थ्योरम है वो लगा दो, इन दोनों का ratio A B ratio A C कितना आएगा भाई, ये आएगा पाँच रेशो सेवन पॉइंट फाइव, मतलब पाँच रेशो सेवन पॉइंट के कट काट दो इसको, ढाई दूनी कितना होता है पाँच, ढाई तीन कितना होता है तो दो रेशो तीन आ गया भाई, हाँ बिल्कुल आ गया भाई। तो जो रेशो ये है यही रेशो किसके बराबर होगा, B D ratio D C होगा भाई, बिल्कुल होगा, दो रेशो तीन होगा कि नहीं होगा भाई। टोटल बी सी की वैल्यू हमें गिवन कितनी है दस, तो ये टोटल इन दोनों का रेशो कितना हो जाएगा, मतलब इन दोनों का सम करेंगे इतना आ गया पाँच, तो कितनी गुना ये दस, दो गुना, दो गुना, दो गुना, तो बी डी आ गया हमारा चार और डी सी आ गया हमारा छः। समझ गए होगे इनका जो रेशो है वो इनको रेशो के बराबर होता है, तो जो रेशो आया वो रेशो ही इनका भी रेशो वही होगा, वही होगा तो हमें पूरी लेंथ ये रेशो आया दो रेशो तीन, रेशो का सम हो गया पाँच, पाँच की वैल्यू हमें दे रखी है दस, तो इनकी वैल्यू निकल जाएगी पर्टिकुलर, हाँ चार और छः। लेकिन हमसे ये नहीं पूछी है चार और छः, हमसे पूछा है the distance of D, D का distance from The mid point of B C, mid point of B C तो भैया पाँच होगा। भाई बी सी क्या है टोटल दस है, दस का मिड पॉइंट मतलब हाफ हाफ, तो मतलब पाँच होगा। तो पाँच होगा तो सीधी सी बात है एक और चाहिए डी पॉइंट से। भाई इसने बोला डिस्टेंस ऑफ डी, ये डी का distance from the mid point, तो मिड पॉइंट कहीं यहाँ पे है, ये पाँच है, ये भी पाँच है, तो ये, ये चार है डी पॉइंट तक, तो बी से डी, तो एक और हम चलेंगे तो ये हो जाएगी यहाँ पे फिर पाँच हो जाएगी, तो ये पाँच, ये आधा, ये आधा। तो इसने डिस्टेंस पूछा है डी से फ्रॉम बी सी, ठीक है, मतलब मिड पॉइंट तक। मिड पॉइंट तो हमारा ये है और डी पॉइंट ये है, तो इनके बीच का डिस्टेंस कवर करने के तब आधा आधा तभी बनेगी ना। तो ये कितना हो गया भैया, एक डिस्टेंस कवर करना पड़ेगा, तो डिस्टेंस कितना आया, डी ऑप्शन हमारा वन आएगा। ठीक है भाई, जो वन हम निकालेंगे, क्योंकि ये पूरी है बी सी, इसका मिड पॉइंट मान लो पाँच है, लेकिन ये तो चार है, डी से बी चार है, डी से सी छः है। मिड पॉइंट बोलेंगे तो मिड पॉइंट मतलब ये चार है, ये कम है, इसमें एक ज़्यादा है, तो यहाँ से डी से आगे ही बढ़ना पड़ेगा तभी मिड पॉइंट बनेगा। ये यहाँ तक, ये पाँच बनेगी, ये पाँच बनेगी, लेकिन इसने डिस्टेंस पूछा था डी से और मिड पॉइंट के बीच में, तो वन आएगा, डी ऑप्शन हमारा यहाँ पे ठीक हो जाएगा। तो आज हम इस वीडियो में इतने ही क्वेश्चन करते हैं गाइस, नेक्स्ट वीडियो में और क्वेश्चन करेंगे। Thank you so much. Video आपको ठीक लगी तो लाइक करना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना।